हे दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Guruji exam centre पर। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग यहाँ पर गुड न्यूज़ की बात करेंगे और बैड न्यूज़ की बात करेंगे। क्या है गुड न्यूज़, क्या है बैड न्यूज़, इसके लिए वीडियो पूरा देखिएगा। और रख हौसला, वो मंजर भी आएगा, प्यासे के आगे चल कर समंदर भी आएगा। तू थक कर ना बैठ यूँ मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगा और मिलने का मज़ा भी आएगा। लेकिन हमें ऐसा कुछ नज़र नहीं आ रहा है। हौसला तो बहुत रख लिया, दो साल हो गया हौसला रखते रखते। सरकार ने ये भी कहा कि नहीं अब पेपर होगा, अब पेपर होगा। अब कुछ ऐसी स्थिति बनती जा रही है, ऐसा मोड़ आता जा रहा है कि आपके पेपर को बहुत आगे डिले करने के लिए सोचा जा रहा है। ये डायरेक्ट बात आयोग के अंदर की है। आपको बता दें, हमने आपको पहले ही बताया था कि आयोग से ये पॉइंट आपको मिला था अंदर से कि आप लोग धरना वरना मत दीजिए, आपका पंद्रह तारीख को पेपर होगा, मतलब पंद्रह फरवरी को पेपर आपके होने की संभावना है पूरी तरीके से। लेकिन अब धरना वगैरह आप मत दीजिएगा, ठीक है ना। हाँ, यहाँ पर देखिए हमने बताया था कि गुड न्यूज़ जो आपकी है वो बैड न्यूज़ में हिसाब से हमने एक नोटिस आपको दिया था पिछली वीडियो में कि आपको 27 या 28 तारीख को कोई ना कोई नोटिस आपको मिलेगी। आप देख सकते हैं 27 28 को जो नोटिस थी वो आपकी नोटिस हमारे समय के अनुसार और उस डेट के अनुसार आपकी देख सकते हैं आ गई है। 28 तारीख को ही यूपीएसआई की लिखित परीक्षा में उत्तीर्ण लगभग बीस हज़ार अभ्यर्थियों का यहाँ पर डीयूपीएसटी कराए जाने हेतु दलों का गठन संबंध में नोटिस जारी कर दिया है। जो लोग यूपीएसआई के हैं तो सरकारी रिजल्ट में जाके अपना यहाँ पर चेक कर लेते हैं और अपना प्रक्रिया जो जारी हो गई है तो उसको करिएगा। काफ़ी बच्चे कह रहे थे यूपीएसआई परीक्षा निरस्त होगी, हमने आपको बताया था कि यूपीएसआई परीक्षा निरस्त नहीं होगी। जैसे 2017 में हुआ था कि 2017 में जिस पाली में दिक्कतें हुई थी, जिसमें चीटिंग हुई थी या किसी प्रकार की समस्या थी, उस पाली का परीक्षा निरस्त करके आगे उसकी डेट बढ़ा दी गई थी, उसका पेपर दोबारा से हुआ था। वैसे भी दो हज़ार, दो हज़ार यहाँ पर इक्कीस में जो आपका यूपीएसआई का पेपर हुआ है और जो बच्चों ने चीटिंग किया है या जिस शिफ्ट में ऐसा लगता है कि नहीं इसमें नकल की गई है, पेपर लीक हुआ है, तो उनका पेपर निरस्त होना चाहिए। ये हाँ होना चाहिए, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। ऐसा ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे वही कह रहे हैं जिन लोगों के नंबर कम आए हैं, ठीक है, जिनका नंबर कम आए हैं। क्योंकि अभी हमने देखा जो पोलिंग में तो उसमें पता चला कि जिनको 110 115 नंबर आ गए हैं वो लोग ऐसा टेंशन नहीं ले रहे हैं, लेकिन जिनके नंबर 100 के कम ही हैं तो वो लोग यहाँ पर कह रहे हैं परीक्षा निरस्त होनी चाहिए। लेकिन आपको बता दें आयोग भी इतना पागल नहीं है, वो पूरे पूरी परीक्षा निरस्त नहीं करेगा और निरस्त नहीं करेगा, जिस पाली में जो दिक्कत है वही आपको करेगा, ठीक है ना। तो फाइनल आप देख सकते हैं इसका रिजल्ट जो कि आप लोगों को बहुत यूट्यूब चैनल थे जिन्होंने बहुत बताया कि पेपर निरस्त होगा, ये करेंगे वो करेंगे, ऐसा होगा वैसा होगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। हमने जैसा बताया वैसे चल रहा है, बिल्कुल साफ साफ चल रहा है। यहाँ पर पहले लिस्ट में आपके इतने लोग आपके यहाँ पर शुरू हो गए प्रक्रिया इनका, ठीक है। तो यूपीएसआई वाले अपना सरकारी रिजल्ट में देखिएगा। और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं ये आपके थोड़ा यूपीएसआई वालों के लिए गुड न्यूज़ भी रही है, बैड न्यूज़ भी रही है। जिन लोगों ने पैसे देकर या किसी प्रकार से या अच्छे मार्क्स ले आए थे तो उन लोगों का काम हो गया और जो लोगों के नंबर नहीं सही हैं उन लोगों के लिए बैड न्यूज़ है कि आपकी प्रक्रिया जारी है। आप जैसा सोच रहे थे कि नहीं निरस्त हो सकता है, वो निरस्त नहीं होगा, ठीक है ना। और यहाँ पर आते हैं दूसरे पॉइंट की ओर, जो कि आपके forest guard को। तो वही forest guard की सूचना हमें जहाँ तक मिली है वो ये है कि आयोग के अंदर की बात हुई है, हमने बताया है। एक पॉइंट आपको पिछली वाली वीडियो में बताया था, मेन मुद्दा आ रहा है चुनाव का। मेन मुद्दा क्या है आपका? चुनाव है। अगर चुनाव अपने निर्धारित समय पर होता है तो आपका पेपर भी अपने निर्धारित समय पर होगा। चुनाव जो आपका निर्धारित समय, क्योंकि अभी आपने देखा है कि हाई कोर्ट ने कह दिया है कि आपका जो चुनाव है वो अपने स्थान मतलब अपने जगह ही रहेगा, अर्थात अपने निर्धारित समय में ही कराया जाएगा। इसमें से बर्ताव रखे जाएंगे आपके जो अमरीकी जो आपका वायरस है, है ना, उसको ध्यान रखते हुए अगर हो जाते हैं चुनाव तो अच्छी बात है, ठीक है ना। क्योंकि हाई कोर्ट ने पहले ऐसा लग रहा था कि नहीं चुनाव बढ़ सकते हैं, लेकिन उनके आश्वासन के हिसाब से ऐसा लग रहा है कि लग रहा है कि जो चुनाव है अपने निर्धारित समय में होंगे। और अगर चुनाव अपने निर्धारित समय पर होते हैं तो आपका पेपर भी लगभग आपके फरवरी माह में आपका होगा। लेकिन बच्चों ने यहाँ पर थोड़ा प्रेशर बढ़ाया है। कल कुछ बच्चे गए भी थे और साथ में जो हमारे शिक्षक भर्ती वाले स्टूडेंट थे वो लोग वहाँ पर गए, लेकिन हालांकि जहाँ तक हम लोग पहुँच गए थे, अर्थात forest guard के स्टूडेंट पहुँचे थे, वहाँ तक आपके जो शिक्षक भर्ती वाले हैं वो नहीं पहुँच पाए थे। पहले ही अमित शाह जी ने, जो कि हरदोई में भाषण दे रहे थे, और कह रहे, उन्होंने बता दिया, आश्वासन दिया, कॉल करके बता दिया कि इन बच्चों को थोड़ा कवर करिए, इनको कुछ न्यूज़ दीजिए। तो कुछ न्यूज़ का मतलब ये हुआ, उन्होंने आश्वासन दे दिया है कि हाँ आपकी वैकेंसी बढ़ाई जाएगी, ठीक है। तो जहाँ तक हम लोगों की पहुंच हो गई थी, अर्थात forest guard वाले स्टूडेंट के, वो बिल्कुल अंदर तक पहुंच गए थे और डायरेक्ट बात भी हो गई थी और उन्होंने अपने हिसाब से बताया था कि फरवरी माह में आपका हो सकता है। लेकिन कल कुछ बच्चे गए जिनको ये पता चला उनके माध्यम से कि अगर ज़्यादा प्रेशर करोगे तो जो करना हो कर लो, ऐसा बोल दिया गया। जो करना हो कर लो, पेपर आपका नहीं कराएंगे, चुनाव के बाद होगा। ऐसा हमें जानने सुनाए सुनने को मिला है कि ऐसे शब्दों का यूज किया गया है और ऐसे शब्दों से उन्होंने अवगत कराया है। तो भाई ये सरासर बात गलत है कि अगर आपको जॉब नहीं देना है या नौकरी आपको नहीं देना है तो बच्चे को आश्वासन क्यों दे रहे हो? भाई अगर आपको जॉब नहीं देना है तो आप लोग सीधा कह दीजिए कि जो भर्ती थी वो निरस्त हो गई है, अब जब भर्ती दोबारा आएगी तो आप दीजिएगा, अपना अपना काम देखिए। तो भाई कोई फुल्की बेच लेगा, कोई चाय बेच लेगा, कोई पकौड़ा बेच लेगा, क्योंकि मोदी जी का तो वैसे भी नारा है सबको जॉब देना है। वो जॉब किसी भी प्रकार की हो तो क्यों इतना स्तर से पढ़वाना चाह रहे हो? फिर कहते हो कि हमारी शिक्षा देख लीजिए कहाँ से कहाँ पर पहुँच गई, हमारे हाईवे देख लीजिए, हमारे मेडिकल देख लीजिए, है ना, इस सरकार में क्या हुआ है, इस सरकार में बहुत अच्छा हुआ है। हम सराहना करते हैं इस सरकार का कि हाँ बहुत अच्छा रिजल्ट इन्होंने दिया है। लेकिन युवाओं के लिए तो कुछ सोचें। युवाओं को पढ़ाते चले जा रहे हैं, लैपटॉप डिग्री वगैरह बेच रहे हैं, मतलब दे रहे हैं उनको शिक्षा को आगे ले जाने के लिए, लेकिन अगर वो आगे चल के जॉब नहीं मिलेगी तो आप ही बताइए ये सब कुछ धरा का धरा रह जाएगा, किस काम करेगा।
इससे अच्छा है कि लोग इतनी आगे तक एजुकेशन ना करें, अपना लिमिट हिसाब जोड़ने के लिए अपना हो जाए कि हाँ भाई कोई पाँच सौ रुपये देता है, हज़ार रुपये देता है तो उसका हिसाब कर लें, गलत हिसाब ना हो। हाई स्कूल इंटर तक पढ़ लें आराम से, जिस हिसाब से एकेडमिक पढ़ लें, आगे पढ़ने की क्या ज़रूरत है, तैयारी करने की, माँ बाप के पैसे क्यों। देखिए काफ़ी बच्चों ने यहाँ पर कमेंट भी किया है, देखिए यहाँ पर कह रहे हैं नौकरी बिना माँ बाप भी कभी कभी सुना देते हैं, है ना। तो भाई सुनाएंगे ज़रूर है भाई, इतने दिनों से लगातार आप लोग संघर्ष कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं माँ बाप हैं कहाँ तक पैसे देते रहे भाई। आज के आज के समय में सात हज़ार रुपया देखते हैं कि एक एक महीना में देते हैं, और सात हज़ार क्या है, अगर एक दिन की सब्जी देखा जाए तो भाई सौ रुपये की सब्जी एक दिन की आपकी होती है। तो आप ही बताइए कि जब एक दिन के लिए सिर्फ सब्जी होती है तो और भी आपके दिक्कतें हैं कि नहीं होती हैं। किसी को तबीयत ख़राब है, किसी को कुछ ख़राब है, किसी को कुछ ख़राब है। हॉस्पिटल में जाओ तो बोलते हैं सब पूर्व कुछ फ्री है, लेकिन बाद में कहते हैं वो अंगूठा नहीं लगता है, वो आपका पाँच लाख वाला जो योजना चलाई गई थी वो काम नहीं चलेगी, हमारे यहाँ ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। तो देखिए ऐसे ऐसे लोग हैं जिन्होंने यहाँ पर मैसेज किया है, और यहाँ पर कह सकते हैं देख लीजिए forest guard का एग्ज़ाम कब होगा, है ना। तो देखो काफ़ी मैसेज यहाँ पर आए हैं। तो फाइनली बात अगर हम आपको बता दें कि दो पॉइंट आपके हैं, जिस हिसाब से कल उन्होंने बताया है कि पेपर आपका आपका नहीं होगा, तो ऐसा तो नहीं है भाई, क्योंकि हम लोगों के पास पूरी कमान हम लोगों के पास है। याद रखिए सबसे बड़ी कमान हम लोगों के पास है, मतलब बच्चों के पास है, क्योंकि भाई चुनाव है। जैसा वो लोग यहाँ पर लालच दे रहे हैं, है ना, चुनाव के समय भाई लैपटॉप बांटना, मोबाइल बांटना, टैबलेट बांटना, हाईवे का है ना शिलान्यास करना, मेट्रो चलाना, सब कुछ वो भी कर रहे हैं। तो मेन कंट्रोलिंग हम लोगों के पास इस समय है। क्यों? क्योंकि भाई चुनाव में वोट कौन देगा? जो अठारह साल के ऊपर होंगे वही चुनाव देंगे, उनमें से आप लोग भी देंगे। भाई यूपी के हैं और यूपी का ही चुनाव है तो आप लोग भी देंगे। तो कम से कम सात लाख या छः लाख बच्चा तो आपका है ही है, जो forest guard वाला है छः लाख। छः लाख बहुत होते हैं एक चुनाव के लिए, काफ़ी होते हैं देखा जाए, है ना। तो भैया कहीं ना कहीं देखा जाए तो आप लोगों के हिसाब से अगर चुनाव देख लो, फिर से वही बात है कि अगर चुनाव अपने निर्धारित समय पे आपका होता है तो ये समझिए कि फरवरी माह में आपके संभावित है कि आपका पेपर हो सकता है। लेकिन जिस हिसाब से कल बात हुई है, उन्होंने कहा है कि आपका पेपर अभी नहीं होगा, जून जुलाई में होगा। ऐसे शब्दों बोले हैं कि जो करना हो को जो पेपर आपका जून जुलाई में हो सकता है। तो जून जुलाई का मतलब ये हुआ कि अगर आपके पेपर, आपका जो चुनाव है, क्योंकि चुनाव के पहले पेपर कराएंगे, चाहे जितना हो, चाहे वो कितना भी नाराज़ हो, क्योंकि भैया बच्चे धरना देंगे तो नाराज़गी कहीं ना कहीं उनके अंदर तो आएगी ही, है ना, क्योंकि अपने आप का एटीट्यूड सबसे ज़्यादा वही समझते हैं। तो कहीं ना कहीं देखा जाए कि जो आपका पेपर बोले कि मई जून में आपका होगा, तो मई जून में तो तभी हो सकता है दो स्थितियों में, या तो लॉकडाउन लगने वाला है, दो चीज़ है, या तो लॉकडाउन लगने वाला है और लॉकडाउन लगेगा तो पेपर अभी नहीं होगा, ठीक है ना भाई। लॉकडाउन अगर बढ़ेगा, दो तीन महीने का अगर लॉकडाउन लगेगा तभी तो पेपर नहीं होगा। लेकिन ये सोचो कि नहीं चुनाव की वजह से तो चुनाव नहीं, चुनाव अगर बढ़ जाएगा तो लॉकडाउन बढ़ेगा, लॉकडाउन बढ़ेगा तो भैया आपका Exam date तो बढ़ना ही बढ़ना है, तय है पूरी तरीके से। तो बस ये शुक्र मनाइए कि आपका जो निर्धारित समय में जो जैसा चल रहा है वैसा चलना चाहिए। मतलब ये कह सकते हैं कि यहाँ पर चुनाव अपने समय में हो जाए, अच्छी बात है। लॉकडाउन ना लगे तो आपका चुनाव अपने निर्धारित समय में होगा। लेकिन अगर लॉकडाउन लगता है किसी कारण से, क्योंकि दिल्ली सरकार ने लगभग पाबंदियाँ सब चीज़ों में लगा दिया है। दिल्ली सरकार ने हर चीज़ में पाबंदी लगा दी है, मेट्रो में पचास परसेंट कर दिया है। मतलब हर चीज़ में देखा होगा, न्यूज़ देखा होगा कल आपने कि अरविंद केजरीवाल जी ने दिया है, उन्होंने बहुत ही पाबंदी अपने दिल्ली में लगा दिया है, क्योंकि एक दिन में तीन सौ मरीज वहाँ पर मिले थे कोरोना के, ठीक है ना। तो इस कारण से वहाँ पर पाबंदियाँ लग गई हैं। अब यूपी की बारी है, बस यूपी में यह है, वही है कि पाँच राज्यों में चुनाव होने हैं, जो कि इस वजह से हो सकता है कि आपका लॉकडाउन हो सकता है कि समस्याएँ ना हो जैसे आपके पश्चिम बंगाल में हुआ था। तो उसी तरह से हो सकता है यूपी में भी आपका लॉकडाउन ना लगे, और लॉकडाउन ना लगेगा तो आपका एग्ज़ाम जल्दी हो जाएगा। जितनी भी जानकारी होती है हम प्रयास करते हैं कि आपको पूरी पूरी बात, नहीं तो हम चाहते हैं तो घुमा देते, और हमने आपको बता दिया है, उन्होंने ऐसे बोला है कि जो करना हो कर लीजिए, धरना दो चाहे कुछ दो, हम अपने समय से ही करवाएंगे। भाई जून जुलाई, जून जुलाई में अगर बोला है तो भाई जून जुलाई का मतलब ये हुआ कि कहीं ना कहीं आपका लॉकडाउन लग सकता है, या पेपर आपका ये तो चुनाव आगे हो सकता है। लेकिन आपके पास कमान है, कमान यही है कि आप लोग हार नहीं मानना है, ठीक है, हार नहीं मानना है। हमने सोचा है कि नौ तारीख तक कुछ ना कुछ किया जाए, इसके लिए एक्शन फिर से लिया जाए। अगर आप लोग सभी लोग तैयार हो तो इसकी डेट हम आपको फिर से एक वीडियो बना देंगे जिसमें डेट कंफर्म करेंगे, और एक बार फिर से हम लोग यहाँ पर चलते हैं। भाई इसमें क्या था, हज़ार बच्चा था, क्या बोलते हैं, शिक्षक भर्ती में, तो जब ज़्यादा बच्चा होता है तो फिर कुछ ना कुछ उनको आश्वासन दिया जाता है, लेकिन जब कम बच्चे होते हैं तो वो अपना ऑफिस के अंदर तक पहुंच जाते हैं। तो इसमें क्या हुआ कि हम इसके लिए एक डेट बताएंगे आपको, तीन तारीख अगर हो सकता है कुछ नोटिफिकेशन मिल जाए, और तीन को अगर कुछ नोटिफिकेशन मिलता है तो अच्छी बात है, नहीं तो इसके लिए डेट हम निर्धारित कर देंगे आपको। ग्रुप से अगर आप नहीं जुड़े हो, है ना, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसी चैनल में आपको लिंक दे दी जाएगी, तो आप ग्रुप में भी जुड़ सकते हैं। और इसके बाद कोई भी डेट होती है तो उसके लिए भी आप लोगों को यहाँ पर जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। हाँ, तैयारी अपनी बनाए रखिएगा, क्योंकि ये कुछ भी हो सकता है, कभी भी कुछ भी हो सकता है, याद रखिएगा, कभी भी और कुछ भी हो सकता है। किस्मत से नहीं, मेहनत से मिलती है। याद रखिए कि आप सोचो कि नहीं, हाँ इतना संघर्ष कर रहे हैं, ये संघर्ष नहीं है, संघर्ष है आपकी पढ़ाई। तो वही ये आप मेहनत से ही जो भी मिलेगा मेहनत से मिलेगा, इसलिए आप लोग मेहनत जरूर करते रहिए। संघर्ष जो भी है अपने समय में होता है, लेकिन जैसे क्या होता है ना, आंदोलन चल रहा होता है तो आंदोलन में कोई खाना पीना नहीं छोड़ देता है। जो काम ज़रूरी है जिससे हम लोगों को फ़ायदा मिल रहा है तो वो भाई तो आपको करना ही पड़ेगा, ठीक है ना। तो चलिए फिर आज की क्लास ये रखते हैं। आप लोग वीडियो को लाइक करिएगा, पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। लगातार क्लासें दी जा रही है, मॉर्निंग में हिंदी और दस बजे आपके रीजनिंग और रात रात नौ बज के दस मिनट में आपकी जीके। जो भी है हम अपना फ़र्ज़ आपका निभाते चल रहे हैं, है, और अपना फ़र्ज़ क्या है कि आप लोगों को निभाना है कि आप लोगों को लगातार पूरी क्लासें देखना है, क्योंकि भाई पढ़ाई बंद कर देना पूरी तरीके से ये अच्छी बात नहीं है, ठीक है ना। अगर संघर्ष लड़ते लड़ते उस संघर्ष के लिए ही ना काम करो तो क्या मतलब है।
संघर्ष में ही डूब जाओगे तो पढ़ाई कौन करेगा, और आपको जॉब ही ना मिले तो संघर्ष ही किस काम का होगा, ठीक है ना। तो चलिए फिर अगर थोड़ी सी कोई जानकारी हमें मिलती है तो हम आपको बताएंगे, नहीं तो एक कोई डेट देंगे और उस डेट के अकॉर्डिंग एक बार फिर से यहाँ पर घेराव किया जाएगा, जिससे हो सकता है कि अगर चुनाव अपने निर्धारित समय में है तो यही होगा कि आप लोगों का कुछ ना कुछ हंड्रेड परसेंट सुनाई होगी, ठीक है। धन्यवाद सभी को, जय हिंद, सभी को वंदे मातरम।